दोस्तों, jio financial service की बात करें, स्टॉक काफ़ी समय से आपको स्ट्रगल करता हुआ दिखाई देगा। एक बड़े ट्रिगर का इंतजार करा है जिसको इसको ये अगर ट्रिगर मिल जाता है तो फिर ये स्टॉक ऊपर से तेजी से दौड़ सकता है। तो ये ट्रिगर इसको जनवरी के पहले सप्ताह में ही मिल जाएगा। क्या है पूरा मामला, उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वैसे अब क्वार्टर थ्री भी आने वाला है, अगर क्वार्टर थ्री बेहतर होगा तो डेफिनेटली इसकी प्राइस बढ़ेगी। और वैसे भी बिजनेस तो शुरू हो चुका है, मैनेजमेंट एक तरह से देखें तो अपनी कमान संभाल चुका है, एक बेहतर टीम तैयार की गई है जो आने वाले समय में jio financial service को इंडिया की बड़ी एनबीएफसी के बना के अब तो फिलहाल सीआईसी बनने जा रही है, तो आप समझ ही सकते हो कि यह इस सेक्टर में एक लीडर बन सकती है। और इनके पास तो ऑलरेडी पहले से एक बहुत बड़ा इनके पास कस्टमर बेस है jio financial service के लिए, जो जियो टेलीकॉम की वजह से और रिलायंस रिटेल की वजह से, उसका फ़ायदा ये उठा ही सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट है जिसको समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। क्या आने वाले समय एफ I D I का जम के निवेश फिर शुरू होगा और क्या स्टॉक 300 को क्रॉस कर लेगा, और एक बार 300 को क्रॉस किया तो फिर क्या तेज़ी से आगे बढ़ते हुए यह फोर डिजिट में भी जा सकता है, समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले फ्राइडे के बाजार की बात कर ले तो फ्राइडे को हमने बीएसई सेंसेक्स में अच्छी खासी तेजी देखी है। 71,106 के स्तर पे 241 पॉइंट की तेजी थी, यानी 0.34% की तेजी थी बीएसई सेंसेक्स में। अब उसके बावजूद भी jio financial service में गिरावट क्यों हुई, तो उसके पीछे वजह कि बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में ज़बरदस्त गिरावट थी। भले ही बाजार तेज हो लेकिन बीएसई फाइनेंशियल सर्विस 10,311 के स्तर पे 0.47% के लगभग आधा परसेंट की गिरावट थी। और इस गिरावट के पीछे वजह बन रही है एफआई। एफआई बाजार में बिकवाली शुरू कर चुके वापस, और इसके पीछे वजह कि वो दिसंबर के एंड में जब वैकेशन पे चले जाते हैं तो ऐसे में वो बिकवाली करते ही है। अब आप देख सकते हो कि 18 दिसंबर को उन्होंने 33 करोड़ का माल बेचा, 19 दिसंबर को ये बढ़ के 601 करोड़ तक पहुंच गई इनकी बिकवाली, और 20 दिसंबर को सीधा 1322 करोड़ तक पहुंच गई। 21 दिसंबर की बात करें तो उन्होंने 1636 करोड़ की बिकवाली की, और ये 22 दिसंबर आते थे इनकी बिकवाली जो है वो देख सकते हो कि आप 2828 करोड़ तक पहुंच गई, यानी लगातार बहुत बड़ी तरीके से और एग्रेसिव तरीके से बिकवाली कर रहे हैं। वैसे 15 दिसंबर तक उन्होंने काफ़ी शानदार खरीदारी भी की थी, रिकॉर्ड तौर खरीदारी की थी 15 दिसंबर को करीब 9000 करोड़ की। लेकिन अब आप देख सकते हो कि वो बिकवाल बन चुके, लगातार उनकी तरफ से बिकवाली हो रही है, तो ऐसे बाजार में जो एक तरफा तेजी बनी थी वो रुक सकती है, यानी जो बाजार ने नए आयाम स्थापित किए थे वहाँ से ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्योंकि यह एफआई के सपोर्ट के दम पे ही बाजार नई छलांग लगा रहा था। वैसे इस महीने में उन्होंने 23,310 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट तो किया है, लेकिन जब तक एफआई बाजार में फिर से खरीदार नहीं बनेंगे बाजार में बड़ी तेजी की संभावना फिलहाल नहीं दिख रही है।
दूसरी तरफ बाजार को जो सपोर्ट मिल रहा है वो डीआई का, और देख सकते हो कि 18 दिसंबर से जब से आप देखें कि एफआई ने बिकवाली शुरू की, डीआई उन सामने खरीदारी कर रहे और उसी रफ्तार में उनकी तरफ से खरीदारी भी हो रही है। वैसे 22 दिसंबर को उन्होंने 2166 करोड़ की खरीदारी की है और इसी वजह से बाजार को थोड़ा सा सपोर्ट तो मिला है, लेकिन दोनों का जब सपोर्ट मिलता तभी ये स्टॉक नई हाई बना सकते हैं और बाजार भी तेज़ी से दौड़ सकता है, तो उसके लिए हमें वेट तो करना होगा। अब jio financial service की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत भी फ्लैट बिल्कुल 238 पर, जो गुरुवार की क्लोजिंग थी। इंट्राडे में 239 का हाई भी बना, यानी कुछ समय के लिए स्टॉक आपको ग्रीन जोन में जाता हुआ दिखा देगा, लेकिन जो गिरावट का माहौल बना तो 234 तक गया, काफ़ी नीचे आया। अंत में क्लोजिंग 236 के आसपास, जहाँ पे 0.50% की गिरावट थी, उतनी ही जितनी बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में गिरावट थी। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो 18 दिसंबर को स्टॉक 240 के आसपास, जहाँ पे 1.1% की तेजी बनी। 19 दिसंबर की बात करें स्टॉक फिर से 238 के आसपास, जहाँ पे 0.8% की गिरावट हुई, यानी जितनी तेजी बनी उतनी फिर से गिरावट हुई। अब 20 दिसंबर को जिस दिन मार्केट पूरा क्रैश कर गया उस दिन ये 232 के आसपास आया, 2.6% की गिरावट हुई। तो ये गौर करने वाली बात है कि बाजार में भयंकर गिरावट, करीब सेंसेक्स 2000 पॉइंट गिरा, उसके बाद इसमें 2% की ही गिरावट थी। इस बात का सबूत यही है कि इसमें लोग माल ज़्यादा बेचना पसंद नहीं करें इस लेवल पे, और जितनी गिरावट हुई उतनी ही रिकवरी फिर से इक्कीस दिसंबर को हो गई जब बाजार ने बाउंस बैक दिया, फिर से 238 के आसपास आ गया 2.5% की तेजी के साथ। तो ये तो एक तरह से समझ सकते हो कि एक मजबूत सपोर्ट बना हुआ, 230 के नीचे स्टॉक नहीं जा रहा इस समय। फिर 22 दिसंबर की बात करें तो 236 के आसपास क्लोजिंग है, 0.5% की गिरावट के साथ। तो ओवरऑल देखें तो निचला इसका जो सपोर्ट हमको मिल चुका है और आने वाले समय तेजी से ऊपर स्टॉक जा सकता है। तो ये अच्छा मौका है कि लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करें। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है कि ये जो आप देखें तो जो बड़े इंडेक्स में से इसको बाहर निकालने की वजह से बहुत सारे जो इन्वेस्टर जो इंडेक्स में निवेश करते हैं, चाहे वो एफआई हो या फिर डीआई हो, उनका निवेश कम हुआ है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग में उनकी होल्डिंग घटी है, जिस वजह से इसकी प्राइस भी नीचे आई। आप देख सकते हो कि यह निफ्टी 50 का इंडेक्स का हिस्सा था जो 7 सितंबर को इसको एनएसई ने बाहर कर दिया। तो उसके बाद में देखें तो अब ये इंडेक्स का हिस्सा नहीं होने की वजह से वहाँ से बहुत सारे जो इन्वेस्टर जो सिर्फ यहाँ पे इंडेक्स बेस्ड निवेश करते हैं उनका निवेश निकल गया, और इसी वजह से आप देखो शेयर होल्डिंग पैटर्न में उनका निवेश आपको कम होता हुआ दिखाई देगा। आप देख ही सकते हो अगस्त की बात करें तो यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग 45.80% के आसपास थी, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग 6.27% थी, और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इंडेक्स जो इंडिया के बड़े डीआई है उनकी होल्डिंग 10.05% थी, एफआई की होल्डिंग 26.44% थी और जनरल पब्लिक के पास 11.43% के शेयर थे। अब ये देखते हो कि इस गिरावट का फायदा उठा के प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को तो बढ़ा दिया 46.77% के लिए, यानी प्रमोटर ने शेयर खरीदे सितंबर में, लेकिन म्यूचुअल फंड की होल्डिंग ट्रिम हो गई। आप देख सकते हो कि जो सिक्स पॉइंट परसेंट के आसपास थी वो 4.71% हो गई। तो म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग बेची और उसके पीछे वजह की जो म्यूचुअल फंड इंडेक्स बेस्ड काम करते हैं उनको होल्डिंग बेचना जरूरी था यहाँ पे। इसके बाद जो इंडिया के जो बड़े इन्वेस्टर है और उनकी होल्डिंग भी कुछ कम हुई, टेन परसेंट के आसपास थी, वो nine point zero three percent पर आ गई सितंबर में। इसके अलावा फॉरेन इंस्टीट्यूशन यानी जो एफ आई है उनकी होल्डिंग भी कम हुई। देख सकते हो कि twenty six point four four percent के आसपास जो गिर के twenty one point five eight percent के आसपास आ गई। अब जनरल पब्लिक की बात करें तो उनकी होल्डिंग ज़बरदस्त बढ़ी, eleven point four three percent holding थी जो बढ़ के seventeen point nine one percent हो गई। तो यहाँ पे देख सकते हो कि एक तो एफ आई की होल्डिंग घटी, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग घटी और डी आई की होल्डिंग भी घटी, क्योंकि ये सारे के सारे इंडेक्स के हिसाब से निवेश करते हैं। और अब सबसे जो बड़ी गुड न्यूज़ है कि ये फिर से इंडेक्स का हिस्सा बनेगा, तो यहाँ पे jio financial service Nifty next fifty index का हिस्सा बन जाएगा, तो निवेश आने की फिर से संभावना बनेगी। तो जो इन्वेस्टर यहाँ से गए वो वापस आ जाएंगे। तो यहाँ पे देखते हो कि यहाँ पे करीब जो निवेश है वो 66 मिलियन डॉलर का नया आएगा। इसका मतलब इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ सकती है, जब निवेश गया वो वापस आएगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे फरवरी 2024 से अगर आप देखें तो ये इसमें बदलाव होगा और मार्च से इस इंडेक्स का हिस्सा बन जाएगा, तो फिर निवेश आना शुरू हो जाएगा और jio financial service तेज़ी से दौड़ना शुरू होगा। और इससे पहले जनवरी में यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल आ रही है कि ये एम एफ आई का हिस्सा बनने जा रहा है। तो फर्स्ट वीक में ही आप देखें तो Jio financial service association of mutual fund India list में शामिल होगा। और ऐसे में जो म्यूचुअल फंड जो यहाँ पे इस एम एफ I list के माध्यम से लार्ज कैप में निवेश करना चाहते हैं, तो ये लार्ज कैप का हिस्सा बनने की वजह से वो निवेश आना शुरू हो जाएगा। करीब नाइन स्टॉक है जो लार्ज कैप में शामिल होंगे, जिसमें jio financial service सबसे ऊपर है। इसके पीछे वजह इसका है जो मार्केट कैप है वो डेढ़ लाख करोड़ के आसपास का है। तो कुल मिला के यह गुड न्यूज़ जो हमें जल्दी मिल जाएगी, यानी आप देख सकते हो कि जनवरी के पहले सप्ताह में ही, फर्स्ट वीक में ही हमें ये गुड न्यूज़ मिल जाएगी कि यह एम एफ आई के अंदर शामिल होगा। वैसे ये जो लिस्ट है ये फरवरी से लेकर जुलाई तक के लिए है, लेकिन जनवरी में इस लिस्ट में अनाउंसमेंट हो जाएगी और उसके बाद में यहाँ पे तेज़ी बननी शुरू हो जाएगी। तो अभी ये एक तरह से मौका है आपके पास कि इसमें निवेश करें। यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि लार्ज कैप में शामिल होने के लिए जो यहाँ पे मार्केट कैप है वो करीब 497 बिलियन रुपीज़ का होना चाहिए, और अगर आप देखें तो ये इसका जो मार्केट है उससे ज़्यादा है। दूसरी तरफ अगर मिड कैप में कोई कंपनी शामिल है तो उसके लिए मार्केट कैप का जो कट ऑफ है वो 174 बिलियन रुपीज़ का है। तो कुल मिला के ये लार्ज कैप में अब शामिल होगा और लार्ज कैप में शामिल होने का मतलब यह कि तेज़ी से इसका कारोबार बढ़ेगा। अब क्वार्टर थ्री भी हमारे सामने आने वाला है। अगर हम बात करें इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट का तो काफ़ी बेहतर हमने उम्मीद देख के हिसाब से परिणाम देखे। जून में जहाँ पे इनका रेवेन्यू 414 करोड़ के आसपास था, जो सितंबर 2023 में बढ़ के 608 करोड़ तक पहुंच गया। काफ़ी शानदार बड़ा रेवेन्यू। और प्रॉफिट की बात करें यहाँ पे तो लगभग डबल हुआ है। जून 2023 में जहाँ पे 332 करोड़ के आसपास था, वो सितंबर 2023 में बढ़ के 668 करोड़ तक पहुंच गया। और इस बार आशा कर रहे हैं कि और भी शानदार प्रॉफिट बढ़ेगा। और जैसे कि बिजनेस अब धीरे धीरे पटरी पे आने लगा है, बड़ी अनाउंसमेंट होने लगी है, कंपनी सीआईसी बनने जा रही है एनबीएफसी से, ऐसे में इसके इन्वेस्टर भी बढ़ेंगे इसका और आने वाले में डेफिनेटली इसकी प्राइस फोर डिजिट में जा सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म में निवेश करने का ये सबसे शानदार स्टॉक है, दाव लगा सकते हैं आप इस समय। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.